तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं विंडोज़ टॉप 10 Settings. इन सेटिंग को डिसेबल और इनेबल करने के बाद हमारे पीसी की performance काफ़ी बेहतर होने वाली है। सबसे पहले हम टास्क बार पर आएंगे और यहाँ पर हम फाइंड आउट कर सकते हैं हमारे पास वेदर है, वेदर को हमने डिसेबल करना है। तो इसको डिसेबल किस तरह करना है हमने, तो सिंपल सा मेथड है इसको डिसेबल करने का। हमने आना है टास्क बार पर, राइट क्लिक करना है, न्यूज़ एंड इंटरेस्ट के ऊपर हमने क्लिक करना है और टर्न ऑफ करना है। तो टर्न ऑफ करने के बाद सिंपल सा मेथड है, आपने सर्च को भी टर्न ऑफ करना है, यानी कि इसको डिसेबल करना है। तो सिंपल हम आएंगे टास्क बार में और यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे, सर्च में आएंगे और हाइड करेंगे। तो सिंपल सा मेथड है, हाइड करने के बाद हम इसको यहाँ से डिसअपियर कर देंगे और फिर आएंगे हम टास्क बार पर, सर्च में आएंगे और यहाँ पर शो सर्च आइकन के ऊपर हम क्लिक करेंगे। तो जैसे ही हम शो सर्च आइकन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारे पास मिनी सर्च का जो आइकन है वो इनेबल होगा। इसके बाद सिंपल सी सेटिंग है, सेटिंग में आएंगे हम। सेटिंग में आने के बाद हमने यहाँ पर क्या करना है, अपडेट एंड सिक्योरिटी पर क्लिक करना है। तो जैसे ही हम यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो हमारे पास ये सिंपल सा डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा। यहाँ पर हमने क्या करना है, चेंज एक्टिव आवर्स, यानी कि जो हमारी अपडेट्स होती हैं ये ऑटोमेटिकली अपडेट होती हैं। तो हमने इसको किस तरह अपडेट करना है, यानी कि इसका जो शेड्यूल है हमने इसको फॉलो नहीं करना, तो हम इसको फॉलो नहीं करेंगे, क्लोज़ करेंगे और यहाँ पर हम ऑटोमेटिकली एडजस्टमेंट एक्टिव के ऊपर यानी कि एक्टिव आवर्स के ऊपर क्लिक करेंगे और यानी कि इसको इनेबल करेंगे। तो हमारा जो पीसी है वो काफ़ी बेहतर वर्क करेगा और काफ़ी performance बेहतर होगी इसकी। तो इसके बाद हमने इस पर्सनलाइज में आना है। पर्सनलाइज में आने के बाद सिंपल सा इसका बॉक्स है, ये हमारे पास कुछ इस तरह से अपीयर होगा। यहाँ पर बात को समझना है आपने, स्टार्ट के ऊपर आपने क्लिक करना है लेफ्ट साइड पर और यहाँ पर हमारे पास अगर हम देखें तो स्टार्ट के बटन पर क्लिक करेंगे तो लेफ़्ट साइड पर जो भी हमारे पास आइकन है ये हम रेगुलर यूज़ करते हैं। रिसेंटली जो ऐप्स हैं वो हमारे पास यहाँ पर अवेलेबल हैं, तो हमने इसको टर्न ऑफ करना है। तो सजेशंस को हमने टर्न ऑफ करना है। तो यहाँ पर हमारे पास सेटिंग जो है वो कुछ इस तरह से होगी। फिर लेफ़्ट साइड पर हमारे पास सजेशंस ऐप नहीं आएंगे। तो इसके बाद हमने क्या करना है, हमने आना है चूज़ विच फोल्डर्स। तो यहाँ पर आने के बाद सिंपल सी सेटिंग है, फिर आपने या इसको मिनिमाइज़ करना है या मैक्सिमाइज़ करना है, जिस तरह आप इसको कर सकते हैं। मिनिमाइज़ कर इसको मैक्सिमाइज़ कर लें। तो इसके बाद आपने स्टार्ट के बटन पर क्लिक करना है, सेटिंग में आना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास काफ़ी सारे टैब्स हैं। तो यहाँ पर documents, picture, video, setting, power, तो इनमें से आप जौन सा मर्ज़ी यहाँ से हाइड कर सकते हैं। तो सिंपल आपने इसको डिसेबल करना है। तो डिसेबल करने के बाद आपने दोबारा आना है स्टार्ट में। तो यहाँ पर फाइल एक्सप्लोरर को अगर हम ऑन कर लेते हैं और स्टार्ट में आते हैं, यहाँ पर हम सेटिंग में आएंगे और यहाँ पर देख सकते हैं हमारे पास जस्ट एक ही टैब है इसका फाइल एक्सप्लोरर का। तो इस तरह आप इसको सेट कर सकते हैं। फिर इसको मैक्सिमाइज़ करते हैं। तो मैक्सिमाइज़ करने के बाद बैक करेंगे और टास्क बार में आएंगे। टास्क बार में आने के बाद एक बहुत ही बेहतरीन सेटिंग है, इसको आपने ज़रूर करना है। तो राइट क्लिक करेंगे स्टार्ट में और पावर शेल, पावर शेल को बेसिकली हम यूज़ नहीं करते, इसको हम डिसेबल करेंगे और इसकी जगह पर एक्टिव करेंगे हम कमांड प्रॉम्प्ट को। तो सिंपल सी सेटिंग है, यहाँ पर रिप्लेस कमांड प्रॉम्प्ट को हमने डिसेबल करना है। तो यानी कि पावर शेल जो है वो डिसेबल होगी और यहाँ पर हमारे पास जो इनेबल होगी वो कमांड प्रॉम्प्ट होगी और इसके ऊपर हम सिंपल सा एक क्लिक करने के बाद अपना वर्क कर सकते हैं। इस ब्लैक विंडो में जितने भी कमांड्स हैं उनको हम टाइप करके अपना जो भी वर्क है उसको बेहतर तरीके से कर सकते हैं। और इसको क्लोज़ करेंगे। क्लोज़ करने के बाद सिंपल सी सेटिंग है हमारे पास टास्क मैनेजर। तो टास्क मैनेजर में आएंगे। टास्क मैनेजर में आने के बाद हमने क्या करना है, ये इस सिंपल से बॉक्स में हमने स्टार्टअप के टैब पर क्लिक करना है। तो स्टार्टअप के टैब पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो हमारे पास यहाँ पर काफ़ी सारी ऐप्स हैं, इनको हमने डिसेबल करना है। जो ऐप्स आपको स्टार्टअप पर नहीं चाहिए, यानी कि जब भी आप विंडो स्टार्ट करते हैं या ऑन करते हैं तो ये ऑटोमेटिकली ही ओपन होते हैं, तो इनको आपने यहाँ से डिसेबल करना है। तो मैं इसको पहले ही डिसेबल कर चुका हूँ, आप भी इनको डिसेबल कर लें। जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट एज है, इसके बाद सीसी क्लीनर है, Cortana है। तो इस तरह के जितने भी हमारे ऐप्स हैं जो हमें स्टार्टअप पर नहीं चाहिए, जैसे स्काइप है, इसको भी हम डिसेबल कर देंगे। तो ये सेटिंग करने के बाद आपके पीसी की स्पीड काफ़ी फास्ट हो जाएगी। इसके बाद हमने क्या करना है, बहुत ही बेहतरीन सेटिंग है, आपने टाइप करना है सर्च में क्लिप बोर्ड। तो क्लिप बोर्ड टाइप करने के बाद सिंपल सा आपने इसके ऊपर क्लिक करना है या कीबोर्ड से इंटर प्रेस करना है। तो इसका जो डायलॉग बॉक्स है हमारे पास कुछ इस तरह से अपीयर होगा। यहाँ पर हमने क्या करना है, क्लिप बोर्ड हिस्ट्री, जो क्लिप बोर्ड हिस्ट्री है बेसिकली इसको हमने इनेबल करना है। और इसको यूज़ कैसे करना है ये भी मैं अभी आपको प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा। इसको हम मिनिमाइज़ करते हैं। मिनिमाइज़ करने के बाद आपने कोई भी यहाँ पर डॉक्यूमेंट ओपन करना है, यानी कि नोटपैड ओपन कर लेते हैं। नोटपैड ओपन करने के बाद इसको हमने ओपन किया, यहाँ पर हमने टाइप किया वन टू और थ्री। तो वन टू थ्री यहाँ पर टाइप करने के बाद सिंपल सा हमने काम एक ये करना है। मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूँ कि किस तरह हम इसको यूज़ कर सकते हैं। तो हमने एक कमांड को कॉपी किया, यानी कि वन को कॉपी किया, फिर टू को कॉपी किया, ठीक है। कॉपी करने के बाद फिर हम थ्री को कॉपी करेंगे। थ्री को कॉपी करने के बाद अब देखें यहाँ पर हम इसको इंटर करेंगे तो यहाँ पर हम पेस्ट करेंगे। तो जैसे हम पेस्ट करेंगे तो थ्री कॉपी जो है वो पेस्ट होगा हमारे पास, तो वन और टू नहीं होगा। तो इसको हम किस तरह करेंगे, विंडोज़ प्लस we का बटन प्रेस करेंगे तो यहाँ पर हम इसकी हिस्ट्री से इसको जस्ट एक सिंगल क्लिक के साथ ऑन कर सकते हैं, यानी कि यहाँ पर पेस्ट कर सकते हैं।
तो इस तरह आप इसको कॉपी पेस्ट कर सकते हैं, यानी कि एक से ज़्यादा कमांड्स को कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। ये आपकी जो भी कमांड है उसको रिमेंबर रखेगा, यानी कि याद रखेगा। तो इसके बाद जो सिंपल सी सेटिंग है हमारे पास गेमिंग मोड है। अगर आप गेमर यूज़ एक गेमर हैं या गेमिंग करते हैं आप, तो सर्च में आएंगे, गेम मोड टाइप करेंगे और इंटर के बटन पर प्रेस करेंगे। तो सिंपल सा मेथड है इसको करने का। तो ये डायलॉग बॉक्स हमारे पास कुछ इस तरह से अपीयर होगा गेम मोड का। तो इसको अगर आप एक गेमर हैं तो इसको आप इनेबल रहने दें, अगर आप एक गेमर नहीं हैं तो आप इसको डिसेबल कर दें, तो आपके जो पीसी की परफॉर्मेंस है वो काफ़ी बेहतर हो जाएगी। अगर आप इसको इनेबल करते हैं तो आपकी गेमिंग परफॉर्मेंस बेहतर होगी। तो चलें नेक्स्ट सेटिंग पर हम बात करते हैं। इसके बाद हमने फिर आना है सर्च में और यहाँ पर टाइप करना है फोकस असिस्टेंट। तो जैसे ही फोकस असिस्टेंट हम टाइप करेंगे और इस इंटर के बटन पर प्रेस करेंगे तो हमारे पास इसका जो डायलॉग बॉक्स है कुछ इस तरह से अपीयर होगा। यहाँ पर हमने क्या करना है, जस्ट सिंपल ऑफ के बटन पर या ऑफ के टैब पर हमने क्लिक करना है तो ये डिसेबल हो जाएंगी। तो बेसिकली जितने भी नोटिफिकेशन है वो फोकस असिस्टेंट से आपने डिसेबल करने हैं। तो इसके बाद हम रन कमांड में आएंगे और यहाँ पर एक सिंपल सी कमांड हमने टाइप करनी है cleanmgr। तो जैसे ही cleanmgr यहाँ पर टाइप करेंगे और ओके करेंगे तो ये सिंपल सा बॉक्स है। मोर के बटन पर अगर हम क्लिक करें तो हमारे पास जितनी भी हमारी ड्राइव्स हैं वो अवेलेबल हैं। हम सी को सिलेक्ट करेंगे, ओके करेंगे। तो जैसे ही हम इसको ओके करेंगे तो ये सिंपल सा एक मिनी बॉक्स हमारे पास अपीयर होगा। इसके तमाम जितने भी बॉक्स हैं इसमें जो चेक्स हैं इनको हमने चेक करना है, अनटिक नहीं करना और ओके करना है और डिलीट फाइल्स करना है। तो हमारे पीसी की जो परफॉर्मेंस है काफ़ी बेहतर हो जाएगी और हमारी जो सिस्टम में लो डिस्क स्पेस का प्रॉब्लम है वो भी सॉल्व हो जाएगा। तो इससे हमारे पीसी का जो जो भी प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा सी ड्राइव में। अगर हमारी पीसी की स्पीड कम है तो वो फास्ट हो जाएगी। इसके बाद जो नेक्स्ट सेटिंग है, हम फिर सर्च में आएंगे और बैकग्राउंड्स टाइप करेंगे। तो जैसे ही हम बैकग्राउंड टाइप करेंगे और बैकग्राउंड ऐप्स के ऊपर हम क्लिक करेंगे तो हमारे पास कुछ इंटरफेस इस तरह से अपीयर होगा। तो बैकग्राउंड ऐप्स बेसिकली ऐसे ऐप्स होते हैं जो कि हमारे सिस्टम में बैकग्राउंड में रनिंग में होते हैं और हमारे रैम, प्रोसेसर और इंटरनेट की स्पीड को काफ़ी डिस्टर्ब करते हैं। तो आप इनको मैनुअली इनेबल डिसेबल कर सकते हैं, जैसे कि थ्री डी व्यूअर है, कैलकुलेटर है, कैमरा है, क्लॉक है या जो भी, या Cortana है। आप जिसको इनेबल डिसेबल करना चाहते हैं कि बैकग्राउंड में रन ना हो, आप इनको मैनुअली भी कर सकते हैं और इन तमाम को भी आप एक सिंगल क्लिक से डिसेबल कर सकते हैं। तो बहुत ही आसान सी सेटिंग थी, उम्मीद है आपको समझ आई होगी। इसके बाद आपने आना है डिवाइस मैनेजर में। तो जैसे ही डिवाइस मैनेजर में आएंगे तो ये सिंपल सा बॉक्स आपके पास अपीयर होगा। यहाँ पर आपने क्या करना है, नेटवर्क अडाप्टर को सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर हमने जो सेटिंग करनी है वो पीसीआई कंट्रोलर में करनी है। इसके ऊपर राइट क्लिक करना है, प्रॉपर्टीज़ में आना है। यहाँ पर प्रॉपर्टीज़ में आने के बाद सिंपल सा बॉक्स है, एडवांस के टैब पर हमने क्लिक करना है और यहाँ पर हमने I P V four को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद इसको हमने डिसेबल करना है। तो जितने भी बैकग्राउंड में प्रोसेस हैं जो कि इंटरनेट से रिलेटेड हैं वो स्टॉप हो जाएंगे। इसके बाद जो नेक्स्ट सेटिंग है, यहाँ पर हमने दो ही सेटिंग करनी है। स्पीड एंड ड्यूप्लेक्स को हमने यहाँ पर सिलेक्ट करना है, यानी कि स्पीड एंड ड्यूप्लेक्स को जैसे ही हम सिलेक्ट करेंगे, अगर आप इसको ऑटो पर सेट करना चाहते हैं तो भी ये बेहतर है। अगर आप इसको 100 M B P S full duplex पर सेट करते हैं तो काफ़ी बेहतर रहेगी आपकी इंटरनेट की स्पीड। तो आप अपने इंटरनेट की स्पीड को इस तरह ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं। इन तमाम सेटिंग के बाद आपने अपने पीसी को रीस्टार्ट ज़रूर करना है।